तेहरीक इंसाफ के लोंग मार्च का तीसरा रोस इमरान खान मुरीद के पहुँच गए काफलों के कुछ देर मेरवान की आज गुजावाला तक जाने का प्लैन इस सामाबाद के रास्ते में जगा जगा पढ़ाओ इमरान खान के खिताब शेडियू इमरान खान ने एक माह पहले मुजाकरात की पेशकर्श की मुश्टर का कारोबारी दोस के जरीए राबता हुआ पीटेयर चैम मैंने नए आर्मी चीफ के लिए तीन नाम खुद भिचवाए और तीन हकुमत की तरफ से देने की बात की वो आम इंतकाबात की तारीख में भी चाहते थे लेकिन मैंने दरख्वास ठुकरा दी और मिसा के जमहुरियत मिसा के मिश्ट की आफर की डी जी आईसाई ने मुझसे जादत लेकर प्रस कांफरंस की वज़िर आजम शेवाज शरीफ की यूट्यूबर से बात चीए इमरान न्याजी अपने मजबू मकासित के लिए लौग मार्च कर रहे हैं पीटिया का यादत एक बार फिर मुल्क की हालात खराब करने के दरपे है ये लौग मार्च और धरने की आर्ड में इंतिशार की सियासत को हवा दे रहे हैं इस कुनी मार्च का किस को फाइदा होगा इमरान कान को अपनी अना और घमन मुल्की मुफदात से कहीं ज्यादा अजीज है दोस्त मुमाली के तहाइ फवेशना मजह का खेस है आई एम एफ प्रोग्राम से पाकिस्तान दिवालिया होने से बच गया वजिर आजम शेहबाद शरीप इमरान कान किसी हुकुमती कमेटी से नहीं बलके वहाँ बात करेंगे जहां बात बनती है लॉंग माच का मकसद इलेक्शन की तारीख लेना है कप्तान मेरे लीडर है जो कहेंगे वही करूंगा सियासत का गर्मी या सर्दी से कोई तालुक नहीं अगर मौसम गर्म होगा तो इसे ठंडा करने की कोशश करेंगे हम मुल्क में सियासी इस तहकाम के खाईश मन है मौतल, नूनली की अरकान बहार भी हो जाएं तो हमारी हकूमत का कुछ नहीं बिगाड सकते वजिराला पंजाब पर वेज इलाही हकूमत इलेक्शन से भाग कर मुजाकरात का ढोंग रचा रही है जो हकीकी बाइक्तियार हैं वो मुल्क की बेहतरी के लिए इंताखाबात कराएं हकूमत का रैड जोन इसलामाबाद की तोसी का फैसला सियासी तसादम की दावत देना है शेख रशी एहने 45 कुर्व में जिमनी इलेक्शन का मारका पॉलिंग जारी इमरान कान और जे यू आफे के मलिक जमील खान में सक्त मतकाबला मतवक्य जमात इसलामे के शेर महमद खान भी जीत के लिए पुर उम्मीद सिक्योरिटी के सक्त इंतजामाद टी-ट्विंटी वर्लकाप पाकिस्तान औरी दे लैंड्स आमने सामे कामे बॉलर्स की हमदा बॉलिंग डच्टीम ने तीन विकेट पर चवालिस रंस बना लिये और आइलेंड विमन क्रिकेट टीम लाहूर पहुंच कई पाकिस्तान और आइलेंड की खावातीन टीमों के दरमयान तीन वंडे और तीन टी ट्वंटी मैचस की सीरीज चेडियूल तमाम मैचस के मेजबानी कजाथ स्टेडियम करेगा पहला वंडे चार नवेंबर को होगा